तो आज मैं आपको चिकन काठी रोल बनाने की होटल और रेस्टोरेंट की एकदम सीक्रेट रेसिपी बताऊंगा। इस तरीके से आप चिकन काठी रोल बनाएंगे, बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे। और के देखिए रोटी देखिए कितनी सॉफ्ट रोटी है। इसको आप कम से कम 12 से 15 घंटे तक स्टोर करके भी रख सकते हैं, तब भी ऐसी सॉफ्ट रहेगी। और लास्ट में मैं आपको चिकन काठी रोल भर के स्टफ करके भी दिखाऊंगा। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने मैदा लिया है, सबसे पहले डो लगाएंगे। 700 ग्राम मैदा ये, आधा छोटा चम्मच इसमें नमक ऐड कर देते हैं और एक छोटा चम्मच आपने इसमें शुगर डालनी है। नमक जो होता है ना डो में बराबर होना चाहिए, तभी अच्छा टेस्ट आता है। अच्छे से नमक और शुगर को मिक्स कर लेते हैं यहाँ पे। अब हमारी चिकन काठी रोल की जो रोटी होती है इतनी सॉफ्ट कैसी होती है, क्योंकि हम इसमें एग डालते हैं। एक मैंने इसमें एग ऐड कर दिया है, साथ में हम इसमें दूध डालते हैं। दूध और एग के साथ आप डो लगाएंगे ना, आपकी काठी रोल की जो रोटी है ना एकदम सॉफ्ट बनेगी और काफ़ी टाइम तक वो सॉफ्ट ही रहेगी। साथ में इसमें हम पानी ऐड कर देते हैं थोड़ा सा, और पानी आपने थोड़ा थोड़ा करके डालना है इसमें। थोड़ा थोड़ा करके पानी हम तो ऐड करेंगे ताकि हमें आइडिया हो जाए कि हमने कितने पानी की यूज़ करना है। तो पहले देखिए एग मिल्क और पानी के साथ आपने मैदे को अच्छे से मिक्स करना है, फिर आपने इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड करना है। अब डो कैसा होना चाहिए, आपने ना सॉफ्ट डो लगा के तैयार करना है। डो आपने ज़्यादा टाइट नहीं रखना है। और ये देखिए मैदे को यहाँ पे मैंने इकट्ठा कर लिया है। अब इसके बाद मैदे को ना ज़्यादा गूंदना नहीं होता है, जितना ज़्यादा मैदे को गूंदेंगे उतना ही वो टाइट होता चला जाता है। तो देखिए आपने इसमें थोड़ा सा बाद में ऑयल डालना है ताकि मैदा जो परात से ना चिपके। और मैदे को आपने एक से डेढ़ मिनट तक इस तरह से मसलना है देखिए। और इसके बाद मैदे को आपने पंद्रह से बीस बार परात में पटकना है इस तरह से। इस तरह से पटकेंगे मैदे के अंदर जो एक खिंचाव होता है ना वो ख़त्म हो जाता है। तो ये देखिए डो हमारा तैयार हो चुका है। इस तरह से सॉफ्ट डो लगा के तैयार कीजिए और एक बाउल में इस डो को रख देंगे। तो सबसे पहले बाउल में अपने थोड़ा सा ऑयल लगा लेना है और डो के ऊपर भी आपने थोड़ा थोड़ा सा ऑयल लगा देना है देखिए इस तरह से, ताकि डो हमारा सूखे ना। और डो के नीचे मैंने ऑयल दो लगाया ताकि डो हमारा बाउल से ना चिपके जब हम इसको निकालें। तो देखिए ऊपर से कवर कर दीजिए या कोई भी कपड़ा रख दीजिए। तीस मिनट तक आपने इसको रेस्ट देना है। तब तक मसाला बना लेते हैं। यहाँ पे मैंने कढ़ाई ली है, उसमें तीन बड़े चम्मच ऑयल ऐड किए हैं। ऑयल जैसे थोड़ा हीट हो जाए इसमें बारीक कटा हुआ लहसुन ऐड करेंगे, साथ में बारीक कटा हुआ इसमें अदरक डालेंगे। अदरक और लहसुन को आपने मीडियम फ्लेम में थोड़ी देर के लिए पका लेना है। अगर आपके पास बारीक कटा हुआ अदरक और लहसुन नहीं है तो आप इसमें अदरक लहसुन के पेस्ट का यूज़ भी कर सकते हैं। और इसके बाद आपने इसमें चिकन ऐड कर देना है। यहाँ पे मैंने चिकन थाई का यूज़ किया है, आप चिकन ब्रेस्ट का यूज़ भी कर सकते हैं। और जूलियन में काटा है देखिए लंबा लंबा सा। और इसके बाद गैस की फ्लेम आपने हाई रखनी है। हाई फ्लेम में चिकन को तब तक पकाना है जब तक इसके अंदर जितना ही मॉइस्चर है वो ख़त्म ना हो जाए। देखिए ऑयल छोड़ना शुरू कर दिया है। इसके बाद हम इसमें जूलियन कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे और साथ में लंबी लंबी कटी हुई मिर्ची भी डाल देते हैं। और गैस की फ्लेम अभी भी आपने हाई ही रखनी है और प्याज को भी थोड़ी देर के लिए पका लेना है जब तक प्याज के अंदर जो मॉइस्चर है वो भी ख़त्म ना हो जाए। फिर हम इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे और थोड़ा से ही आपने देगी मिर्च पाउडर या लाल मिर्च पाउडर डालना है, इससे ना कलर अच्छा आएगा हमारे मसाले में। और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब क्वांटिटी बढ़ाने के लिए आप डालना चाहें तो इसमें शिमला मिर्ची डाल सकते हैं, पत्ता गोभी डाल सकते हैं, बट हमारे होटल की जो रेसिपी है हम सिर्फ इसमें प्याज ही ऐड करते हैं। प्याज से हमारे जो चिकन काठी रोल है खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। लास्ट में आपने इसमें आधा छोटा चम्मच नमक ऐड करना है, एक छोटा चम्मच भर के आपने इसमें धनिया पाउडर डालना है, थोड़ा सा आप इसमें जीरा पाउडर डाल दीजिए। धनिया पाउडर आपने थोड़ा सा ज़्यादा डालना है, इससे क्या होता है जितना भी मॉइस्चर रहता है ना प्याज में जल्दी उसको सोक कर लेता है। और इन मसालों को भी थोड़ा सा पका लेते हैं यहाँ पे। और लास्ट में आपने इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देना है और थोड़ा सा गर्म मसाला पाउडर डाल दीजिए और इनको भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। गैस की फ्लेम आपने बंद कर देनी है। अब इसके बाद अपने मसाले को ज़्यादा पकाना नहीं है। तो ये हमारा चिकन काठी रोल का मसाला बनके तैयार हो चुका है। अब हम डो चेक कर लेते हैं, डो सेट हुआ है या नहीं हुआ है। डो को लगाए हुए पूरे 30 मिनट हो चुके हैं और ये देखिए हमारे जो डो अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुका है। जो इसमें लम्स दिख रहे थे वो भी ख़त्म हो चुके हैं। अब इसके बाद हम इसके ना पेड़े बनाएंगे। तो आधा डो यहाँ से निकाल लेते हैं, आधे डो को वैसे ही कवर करके छोड़ देंगे ताकि वो सूखे ना। मैदे की डस्टिंग की है मैंने टेबल के ऊपर ताकि हमारा जो डो है वो टेबल से ना चिपके। तो थोड़े से बड़े बड़े पेड़े बना रहा हूँ यहाँ पे मैं, देखिए, क्योंकि मेरे पास बड़ा तवा है। अगर आप घर में बना रहे हैं तो आपने थोड़े छोटे पेड़े बनाने हैं क्योंकि घर में ज़्यादा बड़ा तवा नहीं होता है। और ये देखिए इस तरह से एक पेड़े का जो वेट है लगभग 120 ग्राम है। और इसके बाद अपने पेड़े को अच्छे से राउंड कर लेना। देखिए इस तरह से अच्छी तरह से राउंड कर लीजिए और इस तरह से अपने पेड़े बना के तैयार कर लेने हैं। अब राउंड करने के बाद क्या होता है ना, मैदा फिर से टाइट हो जाता है। इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगा देते हैं। कम से कम 8 से 10 मिनट आप इसको रेस्ट दीजिए। और देखिए पेड़ों को इस तरह से दबा दीजिए। इस तरह से दबाएंगे 8 से 10 मिनट में आपका जो मैदा फिर से सॉफ्ट हो जाएगा। कि देखिए 10 मिनट हो गए हैं पेड़ों को सॉफ्ट होते हुए, कितने सॉफ्ट हो चुके हैं। टेबल के ऊपर थोड़ा सा मैदा डस्ट करेंगे। मैदा डस्ट करने के बाद आपने देखिए पेड़े को हल्का हल्का सा मैदा लगा लेना है और हाथों से हल्का सा इसको दबा के थोड़ा सा बड़ा कर लेना है। और इसके बाद आपने बेलन की सहायता से इसको बेल लेना है। बड़ी सी रोटी बना देनी है। देखिए इस तरह से अगर आप बनाना चाहें सिंपल में बना सकते हैं। मैं यहाँ पे लच्छे में काठी रोल बना रहा हूँ तो इसके ऊपर हल्का सा बटर लगाते हैं। आप बटर की जगह ऑयल का यूज़ कर सकते हैं या फिर देसी घी का यूज़ भी कर सकते हैं। हल्का सा मैदा डाल दीजिए, हल्का सा ड्राई सूखा मैदा हम तो डालते हैं ताकि इसके लच्छे अच्छे से खुलें। और के देखिए इस तरह से आपने इसको फोल्ड करना है, इस तरह से इसके लच्छे बना के तैयार करने हैं। और लच्छे की लेयर बनाने के लिए इसके बाद आपने इसको राउंड कर देना है। तो इस तरह से आप इसको राउंड करेंगे, आपके जो लच्छे पराठे की लेयर है ना एकदम अच्छे से खुलेंगे। और एक बार जितने आप काठी रोल बना रहे हैं उतने आपने लच्छे पराठे के पेड़े बना के तैयार करके साइड में रख देने हैं ताकि वो सॉफ्ट होते रहें। उसके बाद आपने काठी रोल की रोटियां बनाना शुरू करनी है, लच्छे पराठे बनाना शुरू करने हैं। और एकदम आपने लच्छे पराठे को पतला बेलना है। जितना पतला बेलेंगे ना उतनी ही सॉफ्ट रोटी बन के तैयार होगी आपकी काठी रोल की। ये देखिए इस तरह से इसके बाद आपने हाथों के ऊपर घुमाना है। हाथों के ऊपर घुमाएंगे मैदा अपने आप ही खिंचता चला जाएगा और बड़ा हो जाता है।
और ये देखिए तवे के ऊपर इस तरह से आपने इसको सेकना है और गैस की फ्लेम आपने यहाँ पे मीडियम टू हाई रखनी है। मीडियम टू हाई फ्लेम में लच्छे पराठे को सेकना है आपने यहाँ पे, क्योंकि लो फ्लेम में सेकेंगे तो उससे क्या होता है ना, हार्ड हो जाती है हमारी रोटियाँ। तो मीडियम टू हाई फ्लेम में सेकेंगे, सॉफ्टनेस रहेगी, काफ़ी टाइम तक आप इसको स्टोर कर पाएंगे। और एक से दो बार पलटी करने के बाद आपने इसके ऊपर ऑयल लगाना है और ऑयल देखिए दूसरी साइड भी इस तरह से ऑयल लगा दीजिए। और अगर आप इनको 12 से 15 घंटे तक स्टोर करना चाहें तो ऑयल का यूज़ आपने थोड़ा सा ज़्यादा करना है। ऑयल से ना इनमें सॉफ्टनेस रहती है, काफ़ी टाइम तक ये सॉफ्ट रहते हैं। और ये देखिए इस तरह से आपने मीडियम टू हाई फ्लेम इनको हाफ डन कर लेना है। पहले भी आपने लच्छे पराठे बनाने हैं ना, पहले उन सबको हाफ डन करके रख लीजिए, उसके बाद ही काठी रोल बनाइएगा, क्योंकि अभी हम इनके ऊपर एग भी लगाएंगे। और ये देखिए सॉफ्टनेस देखिए, वो मैंने आपको पहले भी दिखा दी थी। अब इनको अपने स्टोर कैसे करना है, इनको ठंडा कर लीजिए और ठंडा करके आप इनको क्लीन रैप के अंदर स्टोर कर सकते हैं, दस दस पीस बना के, या किसी कैसरोल में स्टोर करके रख सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपको काठी रोल बना के दिखाता हूँ। मसाला भी बन गया, लच्छे पराठे भी बन के तैयार हो चुके हैं। तवे के ऊपर आपने थोड़ा सा ऑयल डालना है और ऑयल डाल के इनको हाई फ्लेम में गर्म कर लेना है। देखिए इस तरह से, तो देखिए कलर आ चुका है। इसके बाद आपने इसके ऊपर एग डालना है। यहाँ पे मैंने एक ही एग का यूज़ किया है, आप दो भी इसमें डाल सकते हैं एग यहाँ पे। और देखिए एग डालने के बाद इसको पलटी कर दीजिए और जिस साइड में आपने एग डाला ना, उस साइड में आपने काठी रोल का जो मसाला बना के रखा था, चिकन का मसाला, वो इसके ऊपर डाल देना है। देखिए और एक बात, तवे के सेंटर में आपने पराठे को नहीं रखना है, नहीं तो आपका पराठा जल जाएगा, बीच में हीट रहती है। साइड में खींच लीजिए इसको। इसके ऊपर आपने थोड़ी सी मेयोनीज डालनी है और थोड़ी सी इसके ऊपर तंदूरी मिंट सॉस डालेंगे। मिंट सॉस की रेसिपी ऑलरेडी चैनल पे अपलोड है, आप देख सकते हैं। थोड़ी सी टमाटो सॉस डालेंगे, थोड़ा सा आपने इसके ऊपर जूलियन कटा हुआ प्याज डालना है, देखिए इस तरह से। और इसके बाद आपने इसको फोल्ड कर देना है। जब आप इसको फोल्ड करेंगे ना, थोड़ा सा गर्म रहेगा, तो देखिए आराम से आपने इसको फोल्ड करना है। और फोल्ड करने के बाद इसको सेंटर में रखिए और मीडियम फ्लेम में अच्छी तरह से गर्म कर लीजिए। और ये देखिए कि हमारा काठी रोल बनके तैयार हो चुका है। तो इसके बाद आप जल्दी जल्दी चिकन काठी रोल बनाते जाइए, क्योंकि मसाला बनाए, आपके सारे लच्छे पराठे बने और इसके बाद आप इनको बटर पेपर में ऐसे फोल्ड करके सर्व कर दीजिए। बटर पेपर नहीं है तो दूसरा तरीका बताता हूँ, आप इनको डायरेक्टली काट के सर्व कर सकते हैं। देखिए इस तरह से, और दोनों साइड में आपने टूथपिक लगा देनी है ताकि ये साइड से खुले ना। तो वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। Okay friends.